हलो दोस्तों स्वागता आप सभी का हमारे उनलाइन चनल अराध्या अरेस अकेडमी में दोस्तों राजस्तान में आयुजीत राजस्तान पटवार बरती परिक्षा 2021 के नवीन तम पाठे करम के नुसार भारतिय इतियास में दोस्तो अपन प्राचीन भारतिय इतियास से समंदित आज अपन 200 प्रस्ण है वो पढ़ेंगे और ये प्रस्ण आपकी परिक्षाकित लिए अत्यांतम है तोपुन है टोपिक वाइज भी अपन क्यूसन पढ़ेंगे पहले दोस्तो अपन भारतिय में पहला प्रश्न चीन यात्री फायान में किससे यह तो दोस्तों आप सभी को पता होगा कि किससे आशनुकाल में भारत आया था तोिस का राइट तो इसका बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा, C नंबर का ओप्शन बिल्कुल सही उत्तर, आगे देखे, देखे, दो चीनी यात्री आये थे, एक तो फायान आया था, यह आया था चंदरगुप्त दित्ते के समय, एक आया था दोस्तो हिंसान, ठीक है, कौन था, हिंसान, और य तो इसका एनल था, C नंबर ओप्शन, प्राइट आंशर इसका, आगे दीके, आखे देखे, 2 नंबर प्रेस ने, कालिदास की किस करती की गिंती, विश्वकी सूपरसीदेश्यसाहित्तिक करतियों में होती है, तो इसका राइट आंसर हो जाएगा, वो है, अभिज्यान साक उंतलम तो इसका बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा वो है दोस्तों इसमें C नंबर का उप्षन बिल्कुल सही उत्तर तो इसका आगे देखिए तीन नंबर प्रेस्टन है चंदरगुप्त विक्रमादिते के दर्बार में नवरतनों में कौन अधिक सबसे प्रसित था तो दोस ए नंबर का जो उप्षन है वो इसका बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा देखिए चंदरगुप्त दिर्ट्य के इदरबार में नो रतन थे कौन-कौन थे तो कालिदास, धन्वंतरी, सपनक, अमर सिंग, संकु, बेताल भट, गटकपर, वरामीर और वरुची ये नो दोस्त तो रतन थे चंदरगुप्त दित्य के समय और उनमें से सबसे अधिक है प्रशित था ये कालिदास, थीक है, तो इसका राइट आंसर इसमें ए नंबर का उप्षन बिल्कुल सही उत्तर, और देखिए कालिदास की पुस्तक कौन-कौन सी है, तो मैं आपको बता दो, रितू तो दोस्तो देखे, उसकी उज्जेन सासकों पर विजय के सल, फल सवरूप दोस्तो इनको विक्रमा दित्य कहा जाता है, याद रखना तो इसका राइट आंसर हो जाएगा, इसमें ए नंबर का उप्षन बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा, ठीक है, और क्या-क्या उपादि ये चंदरगुप्ट दित्य की उपादिया थी, तो इसका राइट आंसर, ए नंबर आप्षन बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा, उज्जेन, C नंबर का उप्षन बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा, आगे देखे, दोस्तो इसमें, चंदरगुप्त दित्ये की विजियों से उसके सामराजे का विस्तार कहां तक हो गया चंदरगुप्त दित्ये की विजियों से उसके सामराजे का विस्तार है वो कहां से कहां तक हो गया वो अपने को बताना है तो देखे इसका राइट आंसर हो जाएगा वो है पस्मी समूंदर तट तक यानि कि पस्मी समूंदरी तट तक दोस्तों चंदरगुप्त दित्ये का जो सामराज्य विस्तार है वो हो गया था ठीक है तो इसका राइट आंसर हो जाएगा इसमें ए नंबर का ओप्शन बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा आगे देखें इसमें साथ नंबर का प्रेशन है इलाबाद के इस्तंब लेक में हरी सेंड ने प्रसंसा की थी तो किसकी प्रसंसा की थी तो दोस्तों समूंदर गुप्त की प्रसंसा की थी और समूंदर गुप्त को क्या का जाता है तो दोस्तों भारत का नेपोलियन क्या का ज योद्धा और कुसल सेना पती था इसी कारण इसे भारत का नेपोलियन कहा जाता है तो इसमें C नमबर उप्शन बिलकुल से उत्तर आगे देखें समुंदर गुप्त के काल का इतियास जानने का सबसे महतुपून सादन है वो कौन सा है तो वो है दोस्तो इलाबाद इस्तम प उत्केन लेक तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ए नमबर का उप्शन बिलकुल से उत्तर हो जाएगा इसमें समुंदर गुप्त के संपूर्ण जानकारी है वो मिलती है इस लेक में आगे देखें गुप्त वन्स की इस्तापना किस ने की तो सीधा सा है गुप्त वन्स की संसकर्ती में स्वन यूग कहा जाता है तो किस यूग को भारत की संसकर्ती में स्वन यूग कहा जाता है तो ये कहा जाता है दोस्तों गुप्त काल को भारती संसकर्ती का स्वन यूग कहा जाता है तो इसमें बी नंबर ओप्शन बिल्कुल से उत्तर हो जाएगा आगे देखे कि 11 नंबर का प्रेस ने गुप्त समत की स्तापना किस ने की थी तो दोस्तों देखिए गुप्त समत की स्तापना है वो किस ने की थी तो चंदर गुप्त पर्थम ने गुप्त समत की स्तापना की थी तो इसका राइट आंसर हो जाएगा इसमें ये नंबर का उप्शन जाता अच्छा प्रस्न है बिम्बी सार ने अपने राज्य वेद जीवक को किस राज्य के राजा की चिकिच्चा के लिए भेजा था तो इसका राइट आंसर हो जाएगा वो है अवंती सी नंबर का उप्षन बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा अवंती आगे देखे बहरत पर आकर्मन करने वाला पहला विदेशी कौन था तो दोस्तो कौन था बहरत पर आकर्मन करने वाला पहला विदेशी तो वो था दोस्तो साईरस कौन था साईरस एह नंबर उप्षन का option बिल्कुल सही उत्र हो जाएगा मोहंजोड़ो आगे देखे शाक्य राजवन्स के किस राजकुमार ने एक महांध्रम की इस्थापना की तो वो है दोस्तो इसमें सिधार्थ है तो इसमें B-Namber का option बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा सिधार्थ एक महान ध्रम की स्थापना की थी आगे देखें बोध ध्रम के परवरतक गोद्तम बुद्ध का जन्म कब और कहा हुआ था ये तो अब सबJake को पता होना चाहिए ज़ो गोद्तम बुद्ध का जन्म है वो दोस्तो कभ और कहां पर हुआ था ये अपने कुछ में बताना है तो इसका right answer हो जाएगा 623 इस्वी पूरो में दोस्तों लूंबीनी में कहां पर हैं लूंबीनी में हुआ था तो इसका right answer हो जाएगा इसमें बीनमबर का option बिल्कुल सयुत्तर हो जाएगा ठीक है लूंबीनी में हुआ था गोतम बुद्ध का जन्म बी नमबर उप्षन बिल्कुल से उत्तर आगे देखे हडपा सब्वेता के विलुप्त हो जाने का कारण क्या माना जाता है हडपा सब्वेता के विलुप्त हो जाने का कारण है वो क्या माना जाता है तो देखिए हडपा सब्वेता के विस्तार के साथ भूमी की उर्वरता का निरंतर कम होना दूसरा है बाडो का आजाना तीसरा है विजातियों का आकर्मन इन तीनों की वज़े से ये तीन परमुक कारण है दोस्तो इनी की वज़े से दोस्तो हडपा सब्वेता के विलुप्त हो जाने का पता चलता है तो इसका right answer हो जाएगा इसमें D number का option उप्रियुकते सभी कारण next है काली बंगा कहां इस्तित है काली बंगा कहां पर इस्तित है तो ये दोस्तो राजस्तान में हनुमानगड में इस्तित है तो इसका right answer हो जाएगा B number option बिल्कुल सभी उत्तर आगे देखे सिंदु गाटी की सब्वेता के लोगों का धर्म मुख्यता किस पर आदारित था तो धर्म है वो मुख्यता किस पर आदारित था तो वो है मात्र देवी की पूजा पर जानि की मात्र सतात्मक्ती सिंदु गाटी सब्वेता तो इसका right answer हो जाएगा C number का option बिल्कुल सभी उत्तर आगे देखे 20 number प्रेस ने हडपा सब्वेता के ओजार और अस्तर मुख्यता बनाय जाते थे तो इसमें C number option बिल्कुल सभी उत्तर हो जाएगा 21 number प्रेस ने इसमें देखे असोक के अभिलेक में उसके किस एक मात्र पुत्र की चर्चा की गई है तो इसका right answer हो जाएगा वो है तीवर B number का option बिल्कुल सभी उत्तर हो जाएगा तीवर ठीक है आगे देखे इसमें जैन गरंथों की रचना किस लीपी में हुई थी तो जैन गरंथों की रचना है ये कौन सी लीपी में हुई थी तो प्राकरत लीपी में हुई थी जैन गरंथों की रचना A number option बिल्कुल सभी उत्तर हो जाएगा तो ये तो दोस्तों आप सभी को पता होगा कि जो गायतरी मंत्र है ये कहां से लिया गया है तो ये रिगवेद से लिया गया है कहां से रिगवेद सहीता से लिया गया है तो अपना राइट अंसर हो जाएगा A number का option बिल्कुल सभी उत्तर देखिए रिगवेद में 10 मंडल 1028 सलोक और करीबन 10600 मंत्र है ये आपको इसमें याद रखना है A number option बिल्कुल सभी उत्तर 25 number प्रेशन इसमें देखिए वेदि काली नदी परूशनी जिसके तटपर 10 राजाओं का युद हुआ था उसका आधुनिक नाम क्या है देखिए परूशनी है ये इसका वर्तमान नाम है रावी क्या नाम है रावी नदी ठीक है रावी नदी है इसका प्राची नाम क्या था परूशनी याद रखना है आपको तो इसका right answer हो जाएगा इसमें B number का option बिल्कुल सयुत्तर हो जाएगा आगे देखिए दोस्तों इसमें 26 number प्रेशन मोहन जोदाडो से प्राप्त सामगरी तथा धातु खंडो से पता चलता है कि यहां के निवासियों को अनेक प्रकार की धातुों का ज्यान था किन्तु दोस्तो लोहे का ज्यान नहीं था यानि कि मोहन जोदाडो से प्राप्त सामगरी तथा धातु खंडो से पता चलता है कि यहां के निवासियों को दोस्तो अनेक प्रकार की धातु का ज्यान था किन्तु लोहे का ज्यान है वो नहीं था तो अपना राइट आंसर इसमें B नंबर उप्शन बिलकुल सहित्तर हो जाएगा आगे देखे मोहन जोदाडो से प्राप्त मूर्तियों के आधार पर कहा जा सकता है कि सिंदु की सब्वेता से सम्मन्द लोग सिंदु की सब्वेता से सम्मन्द लोग सेव थे कौन थे सेव तो इसका राइट आंसर हो जाएगा इसमें बी नंबर का उप्शन बिल्कुल सेउत्तर हो जाएगा आगे देखे इसमें 28 नंबर प्रेस्ट ने मोहन जोदडों के खनन कारे से पता चला है कि वहां एक के नीचे अनेक नगर चक्र के कारण ध्मस हुए है इन नगरों की समख्या बताई कितनी जाती है दुबार देखे अच्छा प्रस्ण है मोहन जोदडों के खनन कारे से पता चलता है कि वहां एक के नीचे अनेक नगर चक्र के कारण ध्मस हुए इन नगरों की संख्या दोस्तों कितनी है तो ये तो आप सभी को पता होगा मैंन मुसासिस है जिसका पता मोहन जोदडों की खुदाई के बाद चला यह इस्तान यह इस्तान दोस्तों कहां पर है तो ये इस्तान है दोस्तों पाकिस्तान के मौन्ट गोमरी जिले में तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा डी नंबर का उप्शन बिल्कुल सहुतर हो जा मौन जोड़ो सब्वेता है इसके उत्करन करता कौन थे तो राखलदास बैनर जी नहीं तीक है यह आपको इसमें याद रखना है राखलदास बैनर जी आगे देखे इसमें सिंदु सब्वेता का विश्तार कां से कार्तक था तो देखे शिंदु सब्वेता का विश्तार है व तो इस सब्सक्राइब तक अगर विस्तार देखें अपन तो देखें पंजाब, सिंद, बलुचिस्तान, गुजरात, राजस्तान और पस्मी उत्रप्रदेश तक है दोस्तों ये विस्तरित थी तो इसका राइट आंसर हो जाएगा वो है इसमें कौन सा तो वो है डी नंबर का उप्सन इसका राइट आंसर हो जाएगा पंजाब, सिंद, काठियावार, उत्री, पस्मी, सीमा, अपरांत, तथा गंगा, यमुना के दो आप तक ठीक है तो इसमें डी नंबर का उप्सन बिल्कुल से उत्र हो जाएगा आगे देखें मोहन जोदाडो नामक तीले के नीच कोई प्राची नगर बसा हुआ था, इसका पता सिरी मारसल और सिरी राखलदास बेनर जी ने सन, कौन सी सन में लगाया था, इसका पता, तो ये लगाया था दोस्तों, गुनी सो बीस में पता लगाया था, ठीक है, तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा, सी नंबर का पुरातात्विक खननकारिय है, ये कब किया गया, ये किया गया दोस्तों, गुनी सो बाइस में, किस के द्वारा राखलदास बेनर जी के द्वारा किया गया था, कौन सी नदी के तठपर है, तो सिंदु नदी के तठपर इस्तित है, कहां पर है ये मोहन जोदोडो, तो ये अनागार वे सनानागार मिले हैं रुसूति वस्तर भी मिले हैं मोहन जोदरों से ठीक है तो इसमें B नंबर उप्षन बिल्कुल से उत्तर हो जाएगा 1922 में राकल दास बैनर जी के द्वारा क्या गया था आगे देखें मोहन जोदरों किस भासा का सब्द है तो ये कौन सी भा का सब्द है डी नंबर उप्षन बिल्कुल से उत्तर हो जाएगा सिंधी भासा आगे देखें मोहन जोदरों का साब्दिक अर्थ क्या है तो इसका साब्दिक अर्थ है मुर्दों का टिला क्या अर्थ है मुर्दों का टिला तो इसका राइट आंसर हो जाएगा इसमें B नं परा के कुछ अन्य नगरों का भी पता चला है कहा जाता है कि मोहन जोदाडों की इस सब्वेता इसा से यानि कि कितनी लगबग कितने वर्स पूरव की ये सब्वेता है तो सिधा सा है इसका राइट आंसर हो जाएगा करीब तीन हजार वर्स पूरव की ये सब्वेता है तो इ ये नंबर का option बिलकुल सेवित्तर हो जाएगा, आगे देखिए इसमें बुद्ध को ग्यान की प्राप्ति कहां हुई, तो दोस्तों बुद्ध को ग्यान की प्राप्ति है, वो कहां पर हुई, तो ये हुई थी दोस्तों बौध गया में, कहां पर है, बौध गया में हुई थ तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा वो है ए नमबर का उप्शन बिल्कुल सेविक्तर हो जाएगा ठीक है बूद गया याद रखना बहुत ये अच्छा प्रशन है और मातमा बूद ने अपना पर्थम उपदे से कहा पर दिया था सारनात में दिया था ठीक है ये भी अपना पर्थम परवर्चन किस ने दिया था तो ये दिया था दोस्तों किस ने मातमा बूद ने मातमा बूद ने तो इसका राइट आंसर हो जाएगा इसमें C नमबर उप्शन बिल्कुल सेविक्तर हो जाएगा आगे देखिए 38 नमबर प्रशन अजनता की गुफाओं में चितर किस काल के है अजनताओं की गुफाओं में चितर है वो किस काल के है तो वो है गुप्त वन्स के चितर है दोस्तों इसमें अजनता की गुफाओं में ठीक है गुप्त वन्स के काल के चितर है तो इसमें B नमबर उप्शन बिल्कुल सेविक्तर हो जाएगा 49 नमबर प् प्रोच्षाहन उद्योग धंदो वैक कर्शी को प्रोच्षाहन इसकी प्रमुक्विशेस्ता थी ए नंबर का उप्षन बिल्कुल सही उत्तार हो जाएगा आगे देखिए इसमें 40 नंबर प्रेस्ट नहें गुर्जर परतिहारवंस की स्तापना की थी गुर्जर परतिहारवं तो इसका राइट अंसर हो जाएगा ए नंबर उप्षन बिल्कुल सही उत्तार आगे देखिए 41 नंबर प्रेस्ट नहें वर्तमान गणीत में दसमलव प्रणाली आविसकारक का स्रे निम्न में से किस यूग को जाता है तो यह जाता है दोस्तों कौन से यूग को तो यह हो जाएगा आगे देखिए गुप्त कालीन बोध शिक्षा का महान के अंदर कौन सा था गुप्त कालीन बोध शिक्षा का महान के अंदर कौन सा था तो इसका राइट अंसर हो जाएगा वो है दोस्तों नालंदा सी नंबर का उप्षन बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा और दो महाकावे रामायन और महाभारत का सहीता करण गुप्तकाल के दोरान संभावत किस सताबदी में हुआ अच्छा प्रसन है इसमें देखिए दो महाकावे रामायन और महाभारत का सहीता करण गुप्तकाल के दोरान संभावत किस सताबदी में हुआ तो ये चोथी सताबदी इस्वी में तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ए नमबर ओप्शन बिल्कुल सयुतर हो जाएगा आगे देखें प्राचीन भारतिय कला एवं इस्तापत्य के चर्मोतकर्श का यूग था तो वो कौन सा यूग था तो वो था दोस्तो इसमें गुप्त यूग तो इसमें C नम कुदिष सास्तृ का परुमुक विद्वान कौन था तो दोस्तो ये तो आप सबीको पता होगा कौन था तो ये था दोस्तो वागभट कौन था वागभट तो इसका राइट आंसर हो जाएगा इसमें A नमबर का ओप्शन बिल्कुल सयुतर हो जाएगा ठीक है आगे देखे इस में खगोल सास्तर में गुप्तकाल का सबसे प्रुशिद नाम है, तो वो कोन सा है वो प्रुशिद नाम, तो वो है दोस्तों, आरिये भटे, C number का option इसका बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा ब्रह्म सिद्धान्त दिया था किसने तो आर ये भटने तीक है तो इसका right answer C number option बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा आगे देखिए इसमें 47 number प्रेस ने कौन सा राजवन्स हुनों के आकरमन से अतियंत विचलित हुआ कौन सा राजवन्स है वो हुनों के आकरमन से अतियंत विचलित हुआ तो वो था दोस्तो इसमें गुप्त वन्स कौन सा गुप्त वन्स है तो इसका right answer हो जाएगा C number का option बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा ठीक है आगे देखिए इसमें 48 number person है निम्न लिकित में से कौन गुप्त कालीन स्वन मुद्रा है वो कौन सी है इन में से तो वो है दिनार B number का option बिल्कुल सही उत्तर दिनार आगे देखिए निम्न में से किस काल में इस्तरियों के संख्या पुरुसों के बराबर थी तो कौन से काल में इस्तरियों के संख्या पुरुसों के बराबर थी तो इसका राइट आंसर हो जाएगा गुप्त काल में इस्तरियों के संख्या है वो पुरुसों के बराबर थी तो इसमें A number option बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा आगी देखे 50 नमबर प्रेश ने ए नमबर का उप्सन बिल्कुल सहीत्तर हो जाएगा तिक है आगी देखेँए इसमें 51 नमबर प्रेश ने निमन लिकित में से कौन सी विशेष़ता सिंदू गाटे सब्वितबता से समंधित नहीं है तो कौन से विशेष्टा सिंदू गाटी सब्वेता से समंदित नहीं है तो यहाँ पे देखे चार ओप्षन आपके सामने दिये गए है बहुत ही अच्छा प्रेश्ण है तो यहाँ पे देखे वेवसाइक कर्षी यह तीनों तो समंदित है सिंदू गाटी सब्वेता से लेकिन चारागाही अर्थ व्यवस्ता यह दोस्तों सिंदू गाटी सब्वेता से समंदित नहीं थी तो इसमें बी नंबर ओप्षन बिल्कुल सहुतर हो जाएगा आगे देखे बावन नंबर प्रेश्ण है सिंदू गाटी सब्वेता को किस काल से जोड़ा जा सकता है सिंदू गाटी सब्वेता को किस काल से जोड़ा जा सकता है तो इसका राइट आंसर हो जाएगा वो है दोस्तों कासे काल से जोड़ा जा सकता है ठीक है यानि कि सिंदू गाटी सब्वेता है वो कौन से काल की थी तो ये कां से काल की तो इसमें D नमबर उप्षन बिल्कुल से उत्तर हो जाएगा कां से काल आगे देखे हडपा संसकर्ति के अवसेश इस्तलों का सरवादिक संकेंदरन किस नदी के तटपर मिला है तो ये मिला है दोस्तो कौन से नदी के तटपर तो ये है सिंदू नदी के तटपर बी नमबर का उप्षन इसका बिल्कुल से उत्तर हो जाएगा आगे देखे हडपा की खुदाई में मेसो पोटामिया की मुहरे मिली है ये मुहरे हडपा की सब्वेता में दोस्तो मेसो पोटामिया की मुहरे मिली है ये मुहरे दोस्तो सिंदू गाटी सब्वेता के काल निर्दारन में सायक है बिल्कुल सही है इस बात की दित्यक है कि इ ये भी दोस्तों इसमें बिल्कुल सही है, भाई मोरे मिली है, तो इसका मतलब व्यापार होता था, ठीक है, तीसरा है, इस बात का परमान है कि सिंदु गाटी सब्वेता के लोग स्यों मोरे बनाना नहीं जानते थे, ये गलत हो जाएगा दोस्तों इसमें, तो यानि कि A और B इसमें बिल्कुल सत्य है, तो D नमबर का उप्षन बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा, आगे देखे, सिंदु गाटी सब्वेता के परसार चेतर का आकार है, वो कैसा था, तो ये आकार था दोस्तों, तिर्बु जाकार, कैसा था, तिर्बु जाकार, D नमबर उप्षन बिल का यानि की लकडी का हल यानि की फाल फाल का प्रियोग करते थे तो इसमें बी नंबर उप्शन बिल्कुल से उत्तर हो जाएगा सतावन नंबर प्रेस्टन इसमें देखे सिंदू गाटी सब्वेता के इस्तानों की खुदाई में मिले अवसोसे से पता लगता है कि पता लगता है कि दोस्तों इनके मकान पर आएक दो मंजिल के होते थे दूसरा है देखिए इनके मकान पर आएक मंजिल के होते थे ये गलत हो जाएगा और देखिए हर मकान के आंगन इस्तनानागर और रसोई होती थी ये भी दोस्तों इसमें बिल्कुल सही है तो इसका राइ C, इसमें सही है, A और C, इसका right answer हो जाएगा, D number option, दो मंजिल के मकान थे, सिंदु गाटी सब्वेता में, आगे देखे, निम्नलिकित में से कौन सा कथन सही है, तो कौन सा कथन है, वो दोस्तों इसमें सही है, तो यहाँ पे देखे, सिंदु सब्वेता के लोग मूर्ती पु ठीक है, आगे देखे, हडपा के निवासी किस यूग के थे, हडपा के निवासी है, वो कौन से यूग के थे, तो यह दोस्तों तामर पासान यूग के थे, हडपा के निवासी, तो इसमें D number option बिलकुल से उतर हो जाएगा, आगे देखे, सिंदु गाटी सब्वेता के काल निर्दारन में सबसे विश्वस्निये और महतोपून है, क्या, सिंदु गाटी सब्वेता के काल निर्दारन में सबसे विश्वस्निये और महतोपून है, क्या है, तो वो है, हडपा की खुदाई में मिली मेसो पोटामिया की मुहरे, ठीक है, और इन दोनों के बीच में व् से प्रिचित नहीं थे हडपा सब्वेता के लोग किस प्रिचित नहीं थे तो दोस्तों दर्याई गोड़ा से प्रिचित नहीं थे गेंडा सांड और उंट इन तीनों से प्रिचित थे ए नमबर का मिली एक बड़ी इमारत के भगना उसे को विद्वान अनागार यानि की अन रखने का बंडार मानते हैं तो दोस्तों ये पक्की इटो से बना था तीक है तो इसका राइट आंसर हो जाएगा इसमें सी नंबर उप्षन सहयुतर सिngulo सब्रेता के लोग की तत्सम कालिन सम बताओं से किस बातों में आगे थे तो इसका राइट आंसर हो fragrance कों सी बातों में आगे थे आगे देखे चोसट नमबर प्रेस्ट न हडपपावासी किस फसल से अन्विग्य थे तो इसका राइट आंसर हो जाएगा वो है गन्ने से डी नमबर का ओप्षन बिल्कुल से उतर हो जाएगा गन्ने से आगे देखे सिंदु गाटी सब्वेता के लोग नाना परकार की सब्जियां अन तथा फलो का उप्योग करते थे मुख्य रूप से वे दोस्तो निरामिस और समिस दोनों का सेवन करते थे पासनक उप्षन निरामिस तथा समिस दोनों का सेवन करते थे तो इसका राइट आंसर हो जाएगा सी नमबर का ओप्षन बिल्कुल सहितर हो जाएगा 666 प्रेस्टन से सिंदु गाटी सब्वेता से सम्द्द लोगों के मनोरंजन का मुख्य सादन क्या था? तो लोगों के मनोरंजन का मुख्य साधन क्या था सिंदू गाटी सब्वेता में तो वो है नर्ते तथा गायन था एवं पासे यानि की चोपड खेलने में भी उनकी रूची थी तो इसका राइट आंसर हो जाएगा बी नमबर का उप्शन बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा य मनोरंजन का साधन था नर्ते गायन और पासे खेलने में भी तो इसका राइट आंसर बी नमबर उप्शन सही उत्तर हो जाएगा शिक्ष्टी सेवन नमबर प्रेसन इसमें देखिए सिंदू गाटी सब्वेता के लोग दोस्तों सूती तथा उन्नी वस्तर बनाना जानते थ मैंने आपकी अब भी थोड़े देर पहले बताया था मोहन जोद्रो सब्वेता से दोस्तों सूती वस्तर प्राप्त हुआ है ठीक है बी नमबर उप्शन इसका बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा आगे देखिए दोस्तों इसमें 68 नमबर प्रेसन है सिंदू गाटी सब्वे में से किस इस्तान पर दुरुग का अफसेस नहीं मिला है तो दोस्तों कौन से इस्तान पर दुरुग का अफसेस नहीं मिला है तो यहां पे देखिए चार उप्शन आपके सामने हैं रोपड कोट दीजी और चंदूडो इन तीनों इस्तानों से दोस्तों दुरुग के अफ से इस नहीं मिला तो इसका राइट आंसर हो जाएगा डी नंबर का उप्शन बिलकुल से उत्तर हो जाएगा आगे देखिए इसमें 69 नंबर प्रेस ने मोहन जोड़ो की खुदाई से पता चला है कि ततकालीन मकान पकी इंटो से बनाये जाते थे तो मैंने अभी आपको बताया दोस्तो थोड़ देर पहले ही कि अन्नागार यानि कि बड़े बड़े कमरे थे जो पकी इंटो से बने हुए थे वहाँ पर अन रखने का कारिक किया जाता था तो पकी इंटो से बनाये जाते थे तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ए नंबर का उप्शन बिल्कुल से उत्तर हो जाएगा आगे देखिए सत्तर नंबर प्रेशन है सिंदु गाटी सब्वेता के बारे में खनन कारिये से जो तथे सामने आए हैं उनसे पता चलता है कि वे लोग मूर्ति पूजा करते थे और दोस्तों साती में नगर निर्मान कला में पारंगत थे यह आपको याद रखना है कि सिंदु गाटी सब्वेता के बारे में खनन कारिये से जो तथे सामने आए हैं उनसे पता चलता है कि वे दोस्तों नगर निर्मान कला में पारंगत थे और option बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा आगे देखें सिंदु गाटी सब्वेता के लोग सायद मुख्य रूप से मूर्ती पूजा करते थे बी नंबर का option बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा आगे देखें सिंदु गाटी सब्वेता का पतन का कारण सिंदु गाटी सब्वेता के पतन का कारण है वो क्या है चार उप्षन आपके सामने है यहां पे देखे बयावय बूचाल रहा होगा भारी हमला रहा होगा अनेक प्राकरतिक विपत्या रही होगी तो दोस्तों यह अभी अज्यात है यहांने कि सिंदु गाटी सब्वेता के पतन का कारण क्या है अभी तक यह अज्यात है तो इसमें C नमबर का उप्षन बिल्कुल से उतर हो जाएगा आगे देखे 73 नमबर प्रेशन है शिंदु गाटी सब्वेता से समंद व्यक्ती लिखना पढ़ना जानते थे प्राप्त मुद्राओं से पता चलता है कि उनकी लीपी है वो कौन सी थी तो देखे उनकी लीपी है वो पड़ी नहीं जा सकी है शिंदु गाटी सब्वेता के लोग है वो लिखना पढ़ना जानते थे प्राप्त मुद्राओं से पता चलता है उनकी लीपी है वो कौन सी है ये दोस्तों अभी तक अपने को ग्यात नहीं हुई है यानि कि पढ़ी नहीं जा सकी है तो इसका राइट आंसर हो जाएगा इसमें सी नमबर उप्शन बिल्कुल से उतर हो जाएगा 74 नमबर प्रेस्ट नहीं मोहन जोदाडों में किये गए खनन कारिये से ऐसा पता चलता है कि उस काल के लोग करशी करना जानते थे किन्तु वे चावल यानि कि धान की भी फसल उगाते थे इसमें कुछ पुरा तत्व विताओन को संदे है यह संदे व्यक्त किया है दोस्तो किस ने किया है यह संदे व्यक्त किया है दोस्तो डोक्टर एल बासम ने व्यक्त किया है क्या व्यक्त किया है डोक्टर एल बासम ने तो देखिए ऐसा पता चलता है कि उसकाल के लोग है वो कर्शी करना जानते थे किन्तु वे चामवल की भी फसल हुगाते थे तो यहाँ पे यह व्यक्त किया है डॉक्टर A.L. बासमने तो इसमें D. नमबर उप्शन बिल्कुल सही उतर 75 नमबर प्शन है, शिन्दू गाटी सब्वेता से समंदित लोग सवों का अंतिम संसकार है वो कैसे करते थे पार्शियों की तरह किसी उच्चे इस्थान पर खुला छोड़ कर करते थे बिल्कुल सही बत है तो दुस्तो इसका right answer हो जाएगा इसमें इन तीनों का प्रियोग करते थे वो तो इसका right answer हो जाएगा उक्त सभी प्रकार से करते थे सवों का अंतिम संस्कार सिंदुग अर्टी सब्वेता के लोग ठीक है तो D number option सहुतर चीतर number option इसमें देखे वेदों के अनेक विभाग बताये जाते हैं किन्तो मुखे रूप से इनके जो भाग है उन्हें क्या कहा जाता है वेदो के अनेक विभाग बताए जाते हैं किन्तो मुख्य रूप से इनके जो भाग है उन्हें दोस्तो सहीता अत्वा मंतर कहा जाता है बिल्कुल सही है ब्रामन मंतर कहा जाता है ये भी इसमें सही है आरेन्यक और उपनिश्द कहा जाता है ये भी इसमें सही है यानि कि तीन कहें जाते हैं D नमबर उप्शन बिल्कुल से उतर हो जाएगा आगे देखें 67 नमबर प्रैस्टन वेदों के अनेक विभाग बताये जाते हैं कि दोस्तों सहिताये अत्वा मंत्र का आ जाता है ठीक है तो ये दोस्तों इसका right answer हो जाएगा D number option ठीक है उपरे तीनों का ही जाते हैं आगे देखें वेद का साब्दिक अर्थ है तो वेद का साब्दिक अर्थ क्या हो जाएगा वो है दोस्तों ग्यान बी नंबर उप्षन सही उतर सेवंटीन नंबर प्रेशन है वेदिक काल की प्राचीनता के बारे में पंडित बाल गंगा दर्तिलक जैकोबी मेक्स मूलर विंटर नीत्ज परभूती विद्वानों ने अलग-अलग मत है वो व्यक्त किये हैं शिरी तिलक ने यानिकी शिरी तिलक के मत से वेदिक साहिते का रचनाकाल इसा से है तो वेदिक साहिते का रचनाकाल है वो पंडित सिरी तिलक यानि की बाल गंगादर तिलक के अनुसार दोस्तों जो वेदिक साहिते है ये दस हजार वर्स पहले का है अब का है दस हजार वर्स पहले का है तो इसका राइट आंसर बी नंबर उप्शन हो जाएगा आगे देखिए इसमें 80 नमबर प्रेशन है भारतिय सब्वेता का प्रात्मिक सोपान सबसे प्रारंबिक चरण किसे माना जाता है तो ये माना जाता है दोस्तो किसे तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा तो दोस्तो इसका राइट आंसर हो जाएगा वो है प्रात्मिक सोपान ये माना जाता है सिंदू गाटी सब्वेता को ठीक है तो सी नमबर उप्सन बिलकुल सही उतर सिंदू गाटी सब्वेता आगे देखिए सिंदू गाटी सब्वेता के किस इस्तान पर डोक्यार्ड होने क आदार है तो डोक्यार्ड होने का जो आदार है वो दोस्तों कहाँ पर है तो लोथल में ठीक है वहाँ पर क्या है बंदरगा है ठीक है समझ में आ गया यानिकि व्यापार करने के लिए जो बंदरगा है था यानिकि डोक्यार्ड ठीक है वो कहाँ पर था लोथल में और लोथल है ये कौन सी नदी के किनारे है तो ये भोगवा नदी के किनारे है कहां पर है एहमदाबाद गुजरात में तो इसमें डी नमबर उप्शन सही उत्तर हो जाएगा अगे देखिए सिंदू गाटी सब्वेता की लीपी तो दोस्तों सिंदू गाटी सब्वेता की लीपी है वो एक लाइन में दाइने से बाइन और और दूसरी लाइन में बाइन से दाइनी और लिखी जाती थी समझ में आ गया सिंदू गाटी सब्वेता की लीपी है वो एक लाइन में दाइने और से और दूसरी लाइन में बाइन और से लिखी जाती थी तो इसमें C नमबर ओप्शन बिल्कुल से उतर हो जाएगा 83 नमबर प्रेशन है सिंदु काटी सब्वेता के लोग सेर गेंडे और जंगली बेंसे से परीचित थे क्योंकि इस गाटी के इस्तानों की खुदाई में दोस्तों कुछ मुहरों पर इन जानवरों के चितर बने हुए है यानि कि सिंदु काटी सब्वेता के लोग सेर गेंडे और जंगली बेंसे से परीचित थे क्यूंकि इस गाटी के इस्तानों में कुछ मोहरों पर इन जानवरों के चितर बने हुए है, B नमबर उप्षन बिल्कुल सहे उटर हो जाएगा, 84 नमबर परिषन है इसमें देखे, खोजकाल कृम में कौन सा इस्तान सब से बाद का है, खोजकाल करम में कौन सा इस्तान सबके बाद का है तो इसका राइट आंसर हो जाएगा वो है दोस्तो इसमें बनवाली डी नमबर उप्शन बिल्कुल सही उत्र हो जाएगा बनवाली आगे देखे हडपा में खुदाई का काम किसने कराया था हडपा में खुदाई का काम है वो दोस्तो किसने कराया था तो ये कराया था दोस्तो दयाराम साहनी ने किसने कराया था दयाराम साहनी ने हडपा में खुदाई का काम करवाया था कब करवाया था तो दोस्तो ये करवाया था 1921 में हड़पा कौन सी नदी के तट पर है तो दोस्तों रावी नदी के तट पर है कहां पर है अभी इसकी इस्तती हड़पा की तो मौंट गोमरी पाकिस्तान में तो यहां पर सी नमबर उप्शन बिल्कुल से उतर हो जाएगा आगे देखें मोहन जोदाडो का विशाल इस्तनानागार किस बात का संकेत करता है देखें दोस्तों मोहन जोदाडो में एक विशाल इस्तनानागार मिला है जो 11.88 मिटर तो कितना था लंबा 11.88 मिटर तो लंबा था और दोस्तों 7.1 मिटर है यह दोस्तों चोड़ा था तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा वो है इस में इस प्रेस्न का राइट आंसर हो जाएगा वो है उननत सहरी नगर योजना का संकेथ करता है तो इसमें D नमबर उप्शन बिलकुल सही उत्तर हो जाएगा आगे देखें सिंदु गाटी सब्वेता के निवाशियों की सामाजिक एवं धार्मिक इस्तिति का सर्वोत्म बोध किस से होता है? तो यह होता है दोस्तों किसे? तो यह टेरा कोटा फिगर से तेरा कोटा फिगर से सी नमबर का उप्शन बिलकुल सही उत्तर हो जाएगा तेरा कोटा फिगर से आगे देखें सिंदु गाटी सब्वेता के किस इस्तान पर फरसों के बनाने में सजावटी इंटों का प्रियोग किया जाता था सिंदू गाटी सब्वेता के किस इस्तान पर फरसों के बनाने में सजावटी इंटों का प्रियोग किया जाता था तो इसका राइट आंसर हो जाएगा वो है दोस्तों कहां पर तो ये काली बंगा में तो इसमें B नमबर उप्शन सहीतर 89 नमबर प्रेसन है सिंदू गाटी सब्वेता के किस इस्तान की खुदाई में अगनी वेदी काएं मिली है तो अगनी वेदी काएं दोस्तों कौन से इस्तान पर मिली है तो ये मिली है लोथल और काली बंगा में अगनी वेदी काएं मिली है तो इसका right answer हो जाएगा इसमें D number का option B और सी दोनों आगे देखें 90 number का प्रेस ने हडपा सब्वेता के किस इस्तान पर खुदाई में दुर्ग का कोई परमान नहीं मिला है हडपा सब्वेता के किस इस्तान पर खुदाई में दुर्ग का कोई परमान नहीं मिला है तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा वो है दोस्तो इसमें चंदोहडो तीक है तो इसमें D नमबर का उप्शन बिल्कुछ सही उतर हो जाएगा चंदोहडो आगे देखिए दोस्तो इसमें अपने पुरोहित के साथ विधेग माधव के पूर्व की और परवजन की कथा निमनलिकित में से किस में वर्नित है बहुत अच्छा पुरोहित के साथ विधेद माधव के पूर्व की और परवजन की कथा निमनलिकित में से किस में वर्नित है तो यह वरनित है दोस्तो किस में? तो यह सत्पत ब्रामन में तो इसमें B-number का option से उत्तर हो जाएगा सत्पत ब्रामन आगे देखे इसमें निम्न लिखित में से कौन सा नगर प्राक हडपा वै हडपा सब्वेता से समंदित है तो कौन सा नगर है वो प्राक हडबपा, हडबपा सबेता से है तो वो है दोस्तो रंगपूर, तो यह है दोस्तो गुजरात में और यहाँ पर चावल की भूशी मिली है, गेउँ की खेती के साखसे मिले है तो इसमें D number option बिल्कुल से उत्र हो जाएगा नेक्स्ट है निम्न लिकित में से कौन सा पसू हडपा सब्वेता में नहीं पाला जाता था तो इसका right answer हो जाएगा वो है दोस्तो गोडा ठीक है A number option बिल्कुल से उत्र हो जाएगा गोडा आगे देखे हडपा सब्वेता के लोग निम्न में से किस वस्तू का परियोग नहीं करते थे हडपा सब्वेता में लोग है वो किस का परियोग नहीं करते थे तो दोस्तो सिक्के का परियोग नहीं करते थे C number option से उत्र 95 number प्रेशन है मोहन जोदडो की विशालतम इमारत थी मोहन जोदडो की विशालतम इमारत है वो कौन सी थी तो वो थी दोस्तो महा इस्तनानागार मैंने अभी आपको बताया था महा इस्तनानागार तो इसमें B number option बिल्कुल सही उता है हडपा सब्वेता का उतकर्स किस समय के पस्चाथ रुक गया तो इसमें D number option बिल्कुल सही उता हो जाएगा आगे देखें सिंदु गाटी सब्वेता की खुदाई में विशाल सनानागार कहां मिला है तो विशाल सनानागार है ये दोस्तो कहां पर मिला है तो ये मोहन जोदोडो में मिला है मैंने अभी आपको बताया था 11.88 मिटर लंबा 7.01 मिटर चोड़ा और 2.43 मिटर गहरा था मोहन जोदोडो में मिला है तो इसमें A number option सहुतर 98 number प्रेशन है सिंदु सब्वेता से समंदित नर्ते करती हुई की मूर्ती बनी है तो किस की बनी है वो नर्ते करती हुई महिला की मूर्ती तो ये मिली है दोस्तो कास्य मूर्ती है ये ठीक है तो इसका right answer B number का option बिल्कुल सहुतर ये मिली है मोहन जोदोडो से ठीक है B number option सहुतर आगे देखे सिंदु गाटि की सब्वेताव के सामाजिक जीवन के समंद में निम्न में से कौन सा कतन सही है तो कौन सा कतन है वो दोस्तों इसमें बिलकुल सही है तो देखे समाज मात्र परधान था समाज मात्र परधान था तो ये इस काराइट आंसर हो जाएगा यानि कि सेंदव समाज है वो मात्र सतात्मक था तो इसमें c number option बिलकुल सहुत्तर हो जाएगा तो यह प्राप्त हुआ दोस्तों वो है बड़ा सनानागर है तो इसमें b number option सहुत्तर हो जाएगा अब देखिए 101 नमबर प्रस्न, 100 प्रस्न तो अपने complete हो चुके हैं, 100 प्रस्न और बाकी हैं, तो दोस्तों आपको मेरे साथ में चलना है, 100 प्रस्नों का और भी टेश्ट देना है, total इसमें 200 प्रस्न है, जो आपकी परिक्षा के लिए महतोपून है, चाहें आप इन प्रस्नो तेरिये और 200 प्रस्नों का आपको पूरा देखना है, देखिए इसमें, महायान बहुत दरम में, महायान बहुत दरम में निम ने किस बहुत देवता की परतिमाओं की पूजा अर्चना नहीं की जाती थी, तो कौन से बहुत देवता की परतिमा की पूजा अर्चना नहीं की जाती थी तो इसका right answer हो जाएगा वो है दोस्तो देखिए भोतिक जीवन की समर्दी की देवी स्री लक्षमी स्री लक्षमी की दोस्तो पूजा अर्चना नहीं की जाती थी तो इसमें डी नमबर उप्शन बिल्कुल सही उतर हो जाएगा आगे देखिए इसमें 102 नमबर प्रेशन है अदो लिकित में ऐसत्य कथन को इंगित कीजिए तो ऐसत्य कथन दोस्तो अपने को इसमें बताना है देखिए यहाँ पर दो या तीन छेद वाले तक्त सेंदव सब्वेता से प्राप्त हुए हैं बिल्कुल सही है मन के बनाने के लिए गोमेद गुजरात से मंगाया जाता था यह बिल्कुल सही है यहाँ पर देखिए सो राष्टर भगत राव नदी के किनारे पर इस्तित है यह गलत हो जाएगा दोस्तों इसमें और देखिए इसमें कुवेत के समीप फैला इस्टियटाइट की मुहरे पराप्त होई है यह भी सही है तो इसमें राइट आंसर हो जाएगा सी नमबर का उप्शन क्योंकि यह इसमें बगत राव नदी गलत दे रखा है आगे देखिए जैन धरम के कर्मिक पतन के कारणों में निम्न मेंसे कौन उतरदाई कारण नहीं था तो कौन उतरदाई नहीं था बाकी हिंदू द्रम आत्म साथकारी सक्ती विदेशी आकरांता हो और अन्य लोगों द्वारा उनके मंदिरों का निवास बाकी तीनों इसमें सही है सी नमबर का उप्शन अपना राइट आंसर हो जाएगा 104 नमबर प्रेशन है अदो लिखित गरंथों में से किस में गुप्त कालीन परसासन एवं नीतियों का उलेक होता है तो गुप्त कालीन परसासन एवं नीतियों का उलेक है वो किस में होता है तो यह होता है दोस्तों कामंद किये नीती सास्तर है कामंद किये नीती सास्तर में गुप्त कालीन परसासन एवं नीतियों का उलेक है वो मिलता है तो इसमें C नमबर उप्शन सयुत्तर हो जाएगा आगे देखे हैंसान के विवरोनों में निम्नलिकित में से किसका उलेक नहीं मिलता तो किसका उलेक है वो नहीं मिलता तो देखे कान्य कुब्ज नालंदा परियाग इन तीनों का दोस्तों उलेक मिलता है इन्सान के विवरोनों में लेकिन इस्प्रेसन का राइट आंसर हो जाएगा वो है इन में से कोई नहीं तो इसका बिल्कुल सयुत्तर हो जाएगा डी नमबर का ओप्षन यहाँ पे डी नमबर ओप्षन इसका बिल्कुल सयुत्तर है इसमें देखे निमनलिकित में से किसको मंदसोर प्रस्थि का रच्यता माना जाता है तो मंदसोर प्रस्थि का रच्यता है वो किसे माना जाता है तो यह माना जाता है दोस्तों वच्स भट्टी इसको वच्स भट्टी और वासुल को तो इसका राइट आंसर हो जाएगा डी नमबर उप्शन ए और बी दोनो एक सो साथ नमबर प्रेशन है राजेश्वर के निम्नलिकित गरंथों में से भारत की भोग कोलिक इस्ति का विस्तार पूर्वक वर्णन प्राप्त होता है तो यह होता है दोस्तों काववे मिमांसा में किसमें काववे मिमांसा में यह नमबर उप्शन सयुत्तर हो जाएगा आगे देखिए अर्च सास्तर में परियुक्त परीमितार्थ एवं सासन हर सब्दों का किसे है तो यह राजदूतों से है सी नंबर का उप्शन बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा राजदूतों से एक सो नो नंबर प्रैसना इसमें देखिए कोटिल लेके अपने अर्थ सास्तर में नीश रश्टार्थ सब्द का परियोग है अदोलिकित में से यह किसके लिए प्रियुक्त है तो इसका राइट आंसर हो जाएगा वह दोस्तों यहाँ पर देखिए कौन सा है नीश रश्टार्थ यह सब्द है यह दोस्तों संदेश वाहकों के लिए है किसके लिए संदेश वाहकों के लिए तो इसमें डी नंबर उप्शन सही उत्तर तो दोस्तो किस विदेशी यात्री ने राश्टर कुटों के बारे में विवरन दिया है तो इसका राइट आंसर हो जाएगा वो है इसमें दोस्तो अलमसुदी ने बी नमबर उप्शन बिल्कुल सेयुतर अलमसुदी 111 नमबर प्रेशन है कालिदास के निम्न गरंथों में से किस गरंथ ने सुंगों के इतियास के बारे में जानकारी प्राप्त होती है तो इसका राइट आंसर हो जाएगा वो है दोस्तो इसमें मालवी का अगनी मित्रम मालवी का अगनी मित्रम डी नंबर का उप्षन बिलकुल से उत्तर हो जाएगा आगे देखें निम्नलिकित में से किस गरंट से विज्ञान समंदी तकनिक जानकारी प्राप्त होती है तो यहाँ पे वराहमीर की वरत सहीता से दोस्तों अपने को विज्ञान समंदी जानकारी तकनिक प्राप्त होती है तो इसमें एक नंबर का जो अप्षन है वो इसका बिलकुल से उत्तर हो जाएगा ठीक है आगे देखिये इसमें 113 नंबर प्राप्त है निमनलिकित में से किस अभिलेक से यहाँ जानकारी प्राप्त होती है कि दारा पर्थम ने सिंदु गाटी पर अधिकार कर लिया था तो दोस्तों बहुती अच्छा प्रसन है किस अभिलेक से यह जानकारी प्राप्त होती है कि दारा पर्थम ने सिंदू गाटी पर अधिकार कर लिया था इस अभी लेक के रचेता थे तो इस अभी लेक के रचेता कौन थे तो यह थे दोस्तो रवी कीरती बी नमबर का उप्शन बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा रवी कीरती आगे देखें रिगवेद में वरनित सब्वेता दोस्तो सेनिक कुलीन तंतर जैसी लगती है सी नमबर का उप्शन बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा आगे देखें 116 नमबर का प्रेशन है रिगवेदी काल में आरिय लोगों का मुख्य वेवसाइज क्या था रिगवेदी काल में आरिय लोगों का मुख्य वेवसाइज क्या था तो क्या था तो खेती करना था मुख्य वेवसाइज रिगवेदी काल में आरिय लोगों का मु विवाय पर था बी नमबर उप्शन बिल्कुल से उत्तर हो जाएगा केवल राजवन्सों में आगे देखे सत्पत ब्रामन चार वेदों में से किसी एक का भाग कहा जाता है कि यह सत्पत ब्रामन चार वेदों में से किसी एक का भाग है कहा जाता है यह सुकल ये जुर्वेद का है बी नमबर उप्षन सही उत्र हो जाएगा 111 नमबर प्रेशना इसमें देखे वेदिक आल में जाती वेवस्ता तो अवस्य थी किन्तु यह वेवस्ता दोस्तो जन्म और करम दोनों पर आधारित थी डी नमबर उप्षन बिल्कुल सही उत्र हो जाएगा 120 नमबर प्रेशना इसमें देखे वेदिक आल की सब्वेता तथा संसकर्ति का मुख्य स्रोत क्या है तो वो है दूस्तो इसमें रिगवेद है बी नमबर का उप्षन बिल्कुल सही उत्र हो जाएगा ठीक है आगे देखिए इसमें 121 नमबर प्रेशना निम्नली की तत्थव मेंसे कौन सा तत्थ गलत है तो यहाँ पे देखए आरिये वस्तूत की परकर्टी पुजट थे बिल्कुल सही है आरिये प्राकर्तिक श्क्तियों की दया और कर्पा के आकान सी थे बिल्कुल सही है आरिये 21 स्वरवादी थे ये गलत हो जाएगा दोस्तों आरिये है वो एक स्वरवादी नहीं थे ठीक है और बहुत स्वरवादी थे यहां पर देखिए आरियो के जीवन में सदाचार की बड़ी महता थी तो ये बिल्कुल सही है तो इसका सी नंबर का उप्शन राइट आंसर हो जाए प्रणबिक जीवन है ये निर्बर्था आरियो का तो इनमबर का उप्शन सही दिर हो जाएगा समसार का सबसे प्राचिं गरंथ है तो दूस्तों कौन सा है यानकि वो है रिगवेद तो इसमें डि नंबर का उप्शन सही इध्वैद हो जाएगा पहले तीन वेद ही माने गए थे वेद तरही काफी प्रसिद सब्द है वेदों के अंतरगत सम्मिलित किया गया चोथा वेद कौन सा है तो वो है दोस्तो इसमें अथरववेद ठीक हैं कौन सा है अथरववेद देखिए रिगवेद, सामवेद और यजुरवेद बिंदुसार के सासन के विरुद विद्रो का कारण क्या था तक्सिला अच्छा प्रस्ण है तक्सिला की जनता का बिंदुसार के विरुद दोस्तो विद्रो का कारण क्या था तो वो है ब्रष्ट अधिकारियों का अत्याचार ब्रेश्ट अधिकारियों का अत्याचार है तो इसका B-Number option बिल्कुल सेयुत्तर हो जाएगा आगे देखें इसमें तीर्थ से क्या तात्रिय है तीर्थ से क्या तात्रिय है तो इससे तात्रिय क्या हो जाएगा कि चंदरगुप्त मोरिये के 18 परमुक प्रसासनिक दिकारी थे उनको बोलते थे दोस्तों तिर थे ठीक है तो इसमें C नंबर ओप्सन सहीतर हो जाएगा कभी आप बोल दो कि पवितरिस्तान ठीक है तो गलत हो जाएगा वो पवितरिस्तान तो इसमें C नंबर ओप्सन सहीतर हो जाएगा नेक्स्ट है भारत का मेक्यावेली किसे कहते हैं भारत का मेक्यावेली है ये दोस्तों चानक के को कहते हैं किसको कहते हैं चानक के को कहते हैं भारत का मेक्यावेली अगे देखे, दस राजन युद्ध किस नदी के किनारे लड़ा गया था, ये लड़ा गया था दोस्तों, दस राजन युद्ध है, ये कौन सी नदी के किनारे लड़ा गया, तो ये परूशनी, यानि कि इसका वरतमान नाम है रावी, तो इसका C नमबर का उप्शन राइट हुआ था तो इसका right answer हो जाएगा दोस्तों कहां पर तो देखे कुशी नगर कहां पर हुआ था कुशी नगर में देखे 483 इस्वपूरु में 80 वर्स की आयू में महात्मा बुद्ध का देहांत यानि की महापरी निर्वान कुशी नगर में हुआ था ठीक है तो इसमें B दोस्तों यहां पर मिलिंद पन हो है वो क्या है तो यह दार्मिक संभासन है क्या है दार्मिक संभासन है ए नबर ऑप्सन बिलकुल से यूतर हो जाएगा आगे देखे सिंदु का टी सब्वेता का किस यूग से समंद्ध है सिंदुग आटी सब्वेता का किस यूग से समंद है तो इसका right answer हो जाएगा वो है दोस्तो इसमें प्रस्तर धातू यूग में प्रस्तर धातू यूग से तो इसमें C number option सहीउतर हो जाएगा प्रस्तर धातू यूग अगे देखिए अन्तिम जैन सबा कहां हुई थी तो यहां पे देखिए दोस्तो अन्तिम जैन सबा यान की अन्तिम का मतलब क्या हो गया सीधा सा है देखिए दो जैन माहा संगीतिया हुई थी पहली जो जैन संगीती हुई थी दोस्तों वो हुई थी पाटली पुतर में पहली जैन संगीती हुई थी पाटली पुतर में तीक है और दूसरी जैन संगीती हुई थी दोस्तों वल्लबी में यह दो ही जैन संगीती हुई थी तो यहाँ पे अंतीम जैन सभा हुई थी तो यह वल्लबी यानि कि B number option सहुतर हो जाएगा 135 number प्रेशन है निम्न में से कौन वेदिक देवता नहीं है तो वेदिक देवता है वो कौन नहीं है तो वो है दोस्तो कृष्ण शिंदु सभ्यता की मुख्य विशेश्था क्या थी वो है नगर योजना B number option सहुतर नगर योजना नेक्स्त ए आदी गरंद का संकलन किसके दWARा हुआ था ये वा तो गुरू अरजुन देव के दWARा D number option सहुतर हो जाएगा गुरू अरजुन देव नेक्स्ट है प्राचिन काल में कन्या के पिता को वर द्वारा एक जोड़ी बैल परदान करना किस विवाह के नाम से जाना जाता था तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा वो है दोस्तो इसमें आर्स विवाह किस नाम से जाना जाता था तो आर्स विवाह के नाम से डी नम में कन्या के पिता को वर्दवारा एक जोड़ी बैल परदान किस विवा के नाम से किया जाता था तो राइट आंसर हो जाएगा इसका भी मतलब क्या हो जाएगा आर्स विवा ठीक है आगे देखें नल दम्यंती की कहानी का फार्सी में अनुआद करने वाला था यह नल दम्यं एक्सो एक्तालिस नंबर प्रैसना इसमें देखें प्राचीनतम भारतिये सिक्के निम्नलिखित में से किसके पहले के नहीं है तो इसका राइट आंसर हो जाएगा वो है दोस्तो इसमें यह है ले कुलीश का जन्मिस्तान शरी देखें आपे क्या पुछा है कि प्राचीन भ ताबदी इस्व पूर्व के नहीं है बी नमबर उप्शन बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा नेक्स्ट आगे देखें शेव धरम के इतियास में कारियाव रोहन का क्या मैत्व है तो दोस्तों क्या मैत्व है तो यहां पे देखें यह है लेकुलिस का जन्विस्तान था बी नम आगे देखें निमनल लिकित में से किस का एक उलेक है तो किस का उलेक है तो दोस्तों इसमें केवल वासुदय्व का उलेक मिलता है C number का option बिल्कुल से उत्तर हो जाएगा आगे देखे, निमनलिकित में से किसका राज्य है जैंद्रम मामले, यानि कि जैंद्रम मानने वाले तथा जैंद्रम का निर्मान करने वाले धनाडे व्यापारियों के लिए विख्यात था तो इसका राइट आंसर हो जाएगा वो है दोस्तो, इसमें चालू के ठीक है, B number का option बिल्कुल से उत्तर हो जाएगा नेक्स्ट है, ऐसी माननेता है कि जैंद्रम के मूल आगम में थे तो दोस्तो कितने अंग, तो इसमें 12 अंग थे D number का option से उत्तर हो जाएगा नेक्स्ट है, जैंद्रसन का निमनलिकित में से किस के निकट का सामें है, तो किस के निकट का सामें है तो ये है दोस्तो, योगाचार का, तो इसमें D number का option बिल्कुल से उत्तर हो जाएगा, योगाचार नेक्ट निर्गरंत सब्ध का वस्तमध निमनलिकित में से किस्थे है तो यह दोस्तो जेन से है सी नमबर ओप्शन बिलुकुल से उत्तर हो जाएगा आगे देखें ऐसत्य कथन इंगित कीजिये तो यहां पर असत्य कथन कौन सा है देखिए दोस्तो यहां पर मेही में भवन निर्मान में पक्की इंटे प्रियुक्तुईती ये दोस्तों इसमें गलत हो जाएगा ये कतन है ये हाँ पे एसंगत है ठीक है बाकी के तीन है वो इसमें बिलकुल सही कतन है आगे देखिए 150 नमबर प्रेस ने उत्कनन के दोरान पाए गए बाटों में एक हुए है तो सरवादिक बाट है ये कौन से प्रकार के प्राप्त हुए है तो ये दोस्तों दनाकार प्रकार के प्रयाप्त हुए हैं सी नमबर का उप्शन इसका बिलकुल सही उत्तर हो जाएगा 151 नमबर प्रेस नहें यहां पर देखिए दोस्तों इलतुत मिस्त ने साथ के खलीपा से खिल अत किस वर्ष प्राप्त की थी तो इसका राई टांसर हो जाएगा वो है बारा सो गुंटीस इस्वी में तो इसमें डी नंबर का उप्शन बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा आगे देखें नानक का जन्म यानि कि गुरु नानक का जन्म है वो दोस्तो कहां हुआ था तो यह हुआ था दोस्तो तलवंडी में कहां पर है तलवंडी में बी नंबर का उप्शन बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा आगे देखें चंदेल सासकों की राजदानी क्या थी तो चंदेल सासकों की राजदानी थी दोस्तो महुबा कौन सी थी महुबा सासकता परमर्दी देव और परमर्दी देव के दो वीर सिहनानायक थे जिसका नाम था दोस्तो आला और उदय ये दोस्तो उस युद में दोस्त मारे गए थे ठीक है तो इसमें बी नमबर उप्शन सयुत्तर हो जाएगा नेक्स्ट है विजयनगर का दूसरा नाम क्या था तो वो था दोस्तो हमपी बी नमबर का उप्शन बिल्कुल सयुत्तर हो जाएगा हमपी आगे देखे खानवा के युद में बाबर का परतिद्वन्दी कौन था तो बाबर का परतिद्वन्दी था दोस्तो तो इसमें राणा सांगा ए नमबर का उप्शन बिल्कुल सयुत्तर हो जाएगा राणा सांगा आगे देखे परतिविरात चोहान ने मुहमद गोरी को किस वर्स हराया था तो कौन से वर्स हराया था परतिविरात चोहान ने मुहमद गोरी को तो 1191 में इस्वी में तराइन का पर्थम युद हुआ था और इस युद में पर्त्विराद चोहान ने मुहमत गोरी को खराया था ठीक है तो इसमें D नमबर का उप्शन बिल्कुल से उत्तर हो जाएगा नेक्स्ट है कौन सा स्रोत चंदरगुप्त मोरिये के निमन कुल में जनम पर विश्वास नहीं रखता है तो वो है दोस्तो इसमें कौन तो वो है बोध गरंत महावन से तो इसमें C नमबर का उप्शन बिल्कुल से उत्तर हो जाएगा 158 नमबर प्रेशन इसमें देखे आठवी सताबदी में देवल क्या था तो देवल क्या था आठवी सताबदी में तो ये दोस्तो बंदरगा है था क्या था बंदरगा है बी नमबर का उप्शन से उत्तर हो जाएगा बंदरगा है आगे देखे किस राजा के पास असोक ने राजदूत नहीं बेजा था इस राजा के पास असोक ने राजदूत नहीं बेजा था तो इसका राइट आंसर हो जाएगा वो है दोस्तो देखिए माग्स के पास में बेजा था एंटी गोनस गोनोटोस के पास में बेजा था टालेमी फिलोडेल फल्स तो इसके पास में गारगी सहीता में किस विदेशी आक्रमन का उलेख है तो दोस्तों यवन आक्रमन का उलेख है बी नमबर उप्शन बिल्कुल से उत्र हो जाएगा 161 नमबर प्रेशन हैं खजुराहों मंदिर किन राजाओं द्वारा निर्मित कराएगे हैं तो खजुराहों के मंदिर हैं ये दोस्तों महोबा के चंदेल सासकों के द्वारा दोस्तों खजुराहों मंदिरों का निर्मान करवाया गया है तो इसमें C नमबर का उप्शन बिल् तो ये सिलाखंडों से निर्मित मंदिर के लिए प्रसीद है सिलाखंडों से निर्मित मंदिर के लिए C number का option बिल्कुल सेविकतर हो जाएगा next है चीनी यात्री फायान भारतवर्स किस उद्देशे से आया था तो यह आया था दोस्तों वो है प्रमानिक बोध गरंतों को एकत्रित करने के लिए चिन्य आत्री फायान है वो चंदरगुप्त दित्ये के ससंकाल में भारत आया था तो इसमें D नमबर उप्शन सही उतर हो जाएगा नेक्स्ट है महरोली इस्तंब अभिलेक का चंदर किसे माना जाता है तो यह माना जाता है दोस्तों किसे तो चंदरगुप्त दित्ये को सी नमबर का उप्शन सही उतर हो जाएगा चंदरगुप्त दित्ये को आगे देखे, महा सत्रप रुद्र दामन की उपलब्दियों पर कौन सा अबिलेक प्रकाश डालता है, तो इसका राइट आंसर हो जाएगा वो है, जुनागड का गिरनार अबिलेक है, डी नमबर का उप्शन बिलकुल सही उत्तर हो जाएगा, नेक्स्ट है, वातापी किसकी राजदानी थी, तो वातापी है, ये किसकी राजदानी थी, तो ये चालू के राज़े की राजदानी थी, वातापी, डी नमबर का उप्शन बिलकुल सही उत्तर हो जाएगा, आगे देखे, समुन्दर गुप्त की धर्म विजे के समय कोसल का राजा कोन था, तो दोस्तों कोन था कोसल करा जा, तो वो था दोस्तों महेंदर, कोन था, महेंदर, ए नमबर उप्शन सही उत्तर, नेक्स्ट है, राज तरंगेनी किसने लिखी थी, तो राज तरंगेनी लिखी थी, दोस्तों कलहन ने, किसने कलहन ने, ए नमबर उप्शन बिलकुल सही उत्तर, नेक्स् बी नमबर उपछन विल्कुँ सही उताट हो जाएगा नेक्स्ट इलाबाद प्रसर्स्थि किसके द्वार लिखी गई थी इलाबाद प्रस्थि है ये दोस्तो हरी सेंड के द्वारा रचित है और ये बटा है वो कौन था तो ये खगोल सास्त्री था B नंबर का उप्शन बिल्कुल सयुत्तर हो जाएगा next हर्स्तरीतर किस ने लिखा था तो हर्स्तरीतर है ये दोस्तो बान भटने लिखा था D नंबर उप्शन सयुत्तर चनिस्क के राजर रोहन की सही तिति क्या थी तो अठित्तर इसवी तो इसका राइट आंसर जिसमें ए नंबर का उप्शन बिल्कुल सयुत्तर हो जाएगा नेक्स्ट है निमने में से कौन सा सिदान्त जैन धरम के सिदान्तों के अनुकूल नहीं है तो जैन धरम के सिदान्तों के अनुकूल कौन सा सिदान्त नहीं है तो यहां पर देखिए आत्मा की सुद्धी सरीर को कष्ट देने से होती है बिलकुल सही है केवल इस वर ही आत्मा क केवल्य प्राप्ति में मदद करता है ये कथन दोस्तो इसमें गलत है ठीक है तो इसका right answer क्या हो जाएगा B number का option है वो इसका बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा आपको इसमें याद रखना है बहुत ही अच्छा प्रस्ण था आगी देखिए इसमें एक सो चेतर नमबर प्रस्ण है यूप का सम्मद किस से किस इस्तम से है यूप का सम्मद है वो किस इस्तम से है तो ये दोस्तो यग्य इस्तम से है यूप का सम्मद B number option बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा अगे देखिए प्रवार्वार्वार्वार्वार्वार्वार्वार्वार्वार्वार्वार्वार्वार्वार्वार्वार्वार्वार्वार्वार्वार्वार्वार्वार्वार्वार्वार्वार्वार्वार्वार्वार्वार्वार्वार्वार्वार्वार्वार्वार्वार्वार्वार A 179 number प्राइशने, प्राचीन वेदी गरंतों में निम्न लिकित में से किसका उलेक नहीं है, तो किसका उलेक है, वो नहीं मिलता, तो इसका राइट आंसर हो जाएगा, वो है दोस्तों, बाल विवा का उलेक है, वो नहीं मिलता, A number option बिलकुल सही उत्तर, नेक्स्ट है रिगवेद में निम्न में से किस देवता का उलेक नहीं है तो रिगवेद में किस देवता का उलेक है वो नहीं है तो वो है ब्रह्मा C नमबर उप्शन बिल्कुल से उत्तर हो जाएगा नेक्स्ट है डिगवेद कितने मंडलों में विबक्त है तो वो है दस मंडलों में विबक्त है ठीक है तो इसमें D number option बिल्कुल सयुत्तर हो जाएगा आगे देखे हडपा सब्वेता के लोग निमन में से किस दातु का प्रियोग नहीं करते थे तो कौन सी दातु का प्रियोग नहीं करते थे तो दोस्तों सिक्य का प्रियोग नहीं करते थे हडपा सब्वेता के लोग C number option सयुत्तर नेक्स्ट मोहन जोदोडो की विशालतम इमारत कौन सी थी तो वो थी दोस्तो महान सनानागार ठीक है तो इसका राइट आंसर महान सनानागार बी नमबर उप्शन बिल्कुल सहीतर हो जाएगा नेक्स्ट हडपा सब्वेता का उतकरस किस समय के पस्चात रुक गया था तो यह मैंने आपको बताया था थोड़ देर पहले ही गुनिस सो इस्वी पूरव है ठीक है नेक्स्ट है कवी कालिदास किस की आराधना करके परतीबा साली बने तो दोस्तो बगवती की आराधना करके परतीबा साली बने थे ए नमबर उप्शन सहीतर हो जाएगा नेक्स्ट है नेक्स्ट है निमनलिकित मेंसे किस इस्तान पर भारत वै रोम के बीच व्यापार के परमान पराप्थ हुए है तो वो है दोस्तो अरिक मेडू तो इसमें एनमबर उप्शन सहीतर हो जाएगा अरिक मेडू आगे देखे हीनियान वे महायान में मतभेद का निमन में से कौन सा कारण नहीं है हीनियान वे महायान में मतभेद का निमन में से कौन सा कारण नहीं था तो वो है दोस्तों देखे संसकर्द वासा का परियोग, बोधी सत्वों की पूजा, मूर्ती पूजा तो ये तीनों कारण थे लेकिन दन की लालसा नहीं थी तो इसमें D-Number Option सहीतर हो जाएगा 188 नमबर प्रेशन इसमें देखे उस संपरदाय का वास्त्विक नाम क्या है जिसे बाद में जेंदरम कहा गया जिसे बाद में जेंदरम कहा गया तो वो है निर्गरंथ है D-Number Option बिलकुल सहीतर हो जाएगा निर्गरंथ है आगे देखे माहवीर को परमग्यान की प्राप्ति किस इस्तान पर हुई थी तो ये हुई थी दोस्तों कहां पर तो जामविक ग्राम में जामविक ग्राम में बिलकुल सहीतर हो जाएगा नेक्स्ट है निमनलिकित में से कौन सा सिदान्त उपनिसद से समंदित नहीं है तो कौन सा सिदान्त है ये उपनिसद से समंदित नहीं है तो वो है दुख सिदान्त है बिलकुल सहीतर हो जाएगा दुख सिदान्त है आगे देखे गोतम बुद्ध द्वारा उपदिष्ट निर्वान का अर्थ है तो वो क्या है तो वो है दोस्तो इसमें जनम मरण के चक्र से मुक्ती जनम मरण के चक्र से मुक्ती बी नंबर उप्षन सहित्तर हो जाएगा नेक्स्ट है दितिय संगम का इस्तान था तो दोस्तो दितिय संगम का इस्तान है वो कौन सा था तो वो था दोस्तो कपालपुरम कौन सा कपालपुरम सी नंबर का उप्षन बिल्कुल सहित्तर कपालपुरम नेक्स्ट है सिंद सब्वेता के लोग निमन मेंसे किस की खेती नही करते थे तो दोस्तों सिंद सब्वेता के लोग निमन में से किस की खेती नहीं करते थे तो इसका राइट आंसर हो जाएगा वो है दोस्तों चांवल की खेती है वो नहीं करते थे बी नंबर उप्शन सयुतर हो जाएगा नेक्स्ट चतूर्त बोध संगीती किसके सासनकाल में संपन हुई थी तो ये दोस्तो कनिसक के समय संपन हुई थी टो इस्तो गुफा मन्दिर के लिए प्रसिद है करले ये नमबर का उप्शन बिलकुल सह जाएगा नेक्स्ट आगे देखें स्यादवाद मौल रूप से किस दर्सन से समंदित है तो इसका राइट आंसर हो जाएगा वो है दोस्तो जैन धरम से ए नमबर उप्षन बिल्कुल से उत्तर हो जाएगा आगे देखें विजयन अगर सामराजे के राजस्व विभाग का क्या नाम था विजयन अगर सामराजे के राजस्व विभाग का क्या नाम था तो उसका नाम था दोस्तो अत्वन बी नमबर उप्षन बिल्कुल से उत्तर हो जाएगा अत्वन आगे देखें निम्न लिकित में से कौन सा कतन सही है तो कौन सा कतन है वो दोस्तो इसमें सही है तो देखें गुप्तकाल में सुद्रों की इस्तिगिरी ये दोस्तो इसमें कथन है वो सत्य है डी नमबर उप्षन इसका राइट आंसर हो जाएगा और 99 नमबर प्रेसन है कलहन द्वारा रचित राज तरंगिनी में वरनन है तो दोस्तो राज तरंगिनी में किसका वरनन है तो कस्मीर के क करमबद इतियास का वर्णन मिलता है राज तरंगिनी पुस्तक में और यह पुस्तक है यह कलहन के द्वारा लिखी गई थी तो इसमें भी नंबर उप्षन सेयुत्तर हो जाएगा और प्राचीन भारत के इतियास का आज का अपना अंतिम प्रैस्ट है तारीक ए हिंद का लेख है वह अलबरुनी है यह नंबर उप्षन बिल्कुल सेयुत्तर हो जाएगा कि मित्रों कि प्राचीन भारती इतियास के मैंने आपको टोप 200 प्रस्ण है वह कंप्लीट करवा दिये हैं ठीक है और आपने यह 200 प्रस्ण है वह देखे आपको बहुत बहुत धन्यवाद और इन कि परिक्षा की दृष्टी से यह अतियंतम है तो पूर्ण प्रस्ण है जो परिक्षा में बार बार पूछे गए हैं अभी तक पूरे भारत में यह बार बार पूछे जा चुके हैं यह सारे के सारे प्रस्ण है ठीक है विबिन एक जामों में तो मित्रों अरद्यारेस अके